नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9news। कल 20 जुलाई से मानसून सत्र शुरू होने वाला है, जिसमें जहां पर bjp चाहती है कि सबसे पहले यूसीसी पर बात हो, लेकिन जो सर्वदलीय बैठक हुई वहां पे क्या देखा गया कि वहां पर सबसे पहले मणिपुर पर बात की जाएगी कि आखिर मणिपुर पिछले दो महीने से लगातार वहां आगजनी हो रही है और अभी तक वहां पर जो है मोदी सरकार ने अपनी जबान तक नहीं खोली है और कोई मंत्री और उनका कोई मंत्रालय जो है वहां विजिट करने नहीं पहुंचा। और खुद प्रधानमंत्री जो छोटी-छोटी बातों पर ट्वीट करते हैं, बड़ी-बड़ी जो है अपने मन की बात कह देते हैं, कार्यक्रम करते हैं, संबोधन लोगों का करते हैं, लेकिन मणिपुर हिंसा इतना सेंसिटिव मामला है जिस पर एक शब्द जो है देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नहीं बोला, लेकिन चुनाव सामने आया तो मुद्दा दे दिया यूसीसी का और उसको मानसून सत्र में उतारने की भी तैयारी यहाँ पर कर चुकी है। लेकिन विपक्ष अड़ी हुई है कि पहले मणिपुर पर जवाब दो, फिर बात होगी यूसीसी पर। और यूसीसी पर भी यहाँ पर लगातार जो है कांग्रेस और अन्य दल वार कर रहे हैं कि बस एक चुनावी मुद्दा बनाने के लिए दो समुदायों को आपस में भिड़ाकर अपना वोट बैंक कमाने के लिए जो है मोदी सरकार जो है यूसीसी पर बात कर रही है। लेकिन जहां पे दो समुदाय भिड़ रहे हैं, वहां लड़ाई हो रही है दो समुदायों के बीच, बात हम मणिपुर की कर रहे हैं जहां पर पिछले दो महीने से लोगों के घर जल रहे हैं, लोग बेघर हो रहे हैं, लोगों की हत्याएं वहां पर आ, की जा रही हैं। पूरी तरीके से हिंसा देखी जाए तो अब वहां पर कई जवान भी शहीद हो गए, लेकिन यहाँ पर देखा गया कि कोई एक बात जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नहीं करी। लगातार विदेशी दौरों पर तो बने रहे, लेकिन देश के हाल क्या हैं उनको ये मालूम ही नहीं। और आश्चर्य की बात तो तब होती है जब वो अ, अमेरिका से वापस आते हैं, अपने विदेशी दौरा वापस करके आते हैं, तो पूछते हैं अपने नेताओं से कि देश में क्या चल रहा है। इतना बड़ा सूचना तंत्र होने के बाद भी खुद हमारे प्रधानमंत्री को ये भनक नहीं है कि ढाई महीने से मणिपुर हिंसा हो रही है, पहलवान धरने पर हैं, उनको अभी तक इंसाफ नहीं मिला है, किसान लगातार आपसे जो है अपने हकों की मांग कर रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को उसकी कोई समझ, मान लीजिए कोई जानकारी ही नहीं है। और अब संसद सत्र को भी जो है घुमाने की कोशिश की जा रही है और सबसे पहले बात की जा रही है कि वहां पे यूसीसी का मुद्दा रखा जाएगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी और अन्य जो दल हैं वो अड़े हुए हैं कि पहले मणिपुर पर बात कीजिए, फिर यूसीसी की बात होगी। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।